Hello Everyone, Welcome to Back to Basic Channel इस वीडियो में हम Basic Assumption जो है वो Personality के बारे में पढ़ने वाले है हमने बहुत सी Personality Theories के बारे में पढ़ा जिसमें हमने Freud पढ़ा, मारे पढ़ा, इरिक फोम के बारे में पढ़ा अलपोर्ट के बारे में जो है इन सभी की थियोरी देखी और इन्होंने जो है एक बात बताने की कोशिश की कि व्यक्ति की Personality किस तरह से जो है वो Define होती है, किस तरह से वो बनती है किसी ने कहा कि जो है Personality जो है जो है जेनिटिक बेसिस पर बनती है Freud ने कहा Unconscious Forces पर बनती है सभी Personality Theories का एक ही Important Goal था Human Nature के बारे में पढ़ना, बताना और उनके बारे में जो है Prediction करना Personality Psychologist ने Human Nature का कुछ Basic Assumptions दिये इन Assumption को Different Different Personality Theories ने अपने अपने ढंक से जो है वो Explain किया मतलब Assumptions में क्या होता है कुछ जो है Personality Psychologist का मानना था कि जो है हमारी Personality Free Will पर Depend करती है Free Will यानि कि एक Person अपनी Personality को जो है वो खुद गवर्ण करता है उसके पास यह Strength होती है कि वो अपनी Personality को गवर्ण करी कुछ का ऐसा मानना था कि एक व्यक्ति की Personality Deterministic होती है Unconscious Forces के तुरू जो है वो Guide होती है कुछ का मानना था कुछ का Assumption यह था कि Rational तरीके से जो है एक Personality को Define किया जाता है कि सोच समझ कर एक व्यक्ति जो है वो अपनी Personality को बनाता है और किसी का मानना था कि हमारी जो Personality वो Irrational वे से चलती है तो अलग-अलग Psychologist ने अपनी Theory देते समय जो कुछ Assumptions बनाई इनी Assumptions के बारे में जो है हम आज पढ़ने वाले हैं इन Assumptions को जो है वो Bipolar Dimensions में Divide किया गया जिसमें First है Freedom और Determinism जिससे Free Will और Deterministic भी खहते हैं एक Person को Day-to-Day के Behavior को Direct और Control करने में कितनी उसके पास Freedom होती है Freedom होती भी है या नहीं होती है तो ये जो है बताने के लिए जो ये पहली Dimension आती है कुछ Psychologist का मानना था हमारी Personality हमारा Behavior पर हमारा बहुत पूरा ही Control है और कुछ का मानना था कि हमारा बिलकुल भी Control नहीं है कुछ Theorist ने इस बात पर Focus किया कि Human अपनी Day-to-Day Behavior करने में पूरी तरह से Free है Self Forces के थुरू उनके जो है वो Personality Guide होती है जिसमें Carl Roser का नाम आता है दूसरी तरफ थे जो दूसरी डैमेंशन थे Determinism वाले दूसरी साइड कुछ Personality Theorist का ये मानना था कि Human Nature Unconscious Motive से गाइड होता है उसके जो Past है उसके जो Childhood Experiences है उसकी Personality जो है वो उससे गाइड होती है Genetics से गाइड होती है Reinforcement से गाइड होती है कि बहार से उसे किस तरह का Reinforcement मिल रहा है उससे जो है उसकी Personality बनेगी तो जो है एक व्यू था कि जो है पूरी तरह से फ्री होते है Personality को गाइड करने में और एक व्यू था ये था कि Unconscious Forces Past, Reinforcement ये जो है Personality को गाइड करती है तो ये पहली Assumption थी Freedom और Determinism Second Assumption जो है Theorist ने मानी Rationality और Irrationality जो Rationaly Forces द्वारा Human Behavior कंट्रोल होता है उनका मानना था कि Person की Reasoning Power Day-to-day Behavior Direct करता है इसका मानना था कि इनका मानना था Rationalistic व्यू वालों का कि Human एक Rational Organism है जो अपने Behavior को Control करता है Reason देकर Thinking करके Cautioning करके जो अपने Behavior को Guide करता है इसमें जो है हमने थियोरी पढ़ी थी एक जोर्ज कैली की जिसने जो है अपनी थियोरी में 11 Corollary दी थी जिसमें उसने बताया कि उस वे जो Corollary थी वो जो है Updated होती रहती थी Time to time अलग-अलग Events से लेकर जो है Mind में Corollary बनी हुई थी तो यह जो है यही कहना था Rationalistic वीवालों का कि Mind जो है हमारे जो है हम सोचते है Reason करते है Thinking करते है उससे जो है हमारा Behavior हमारी Personality जो है वो गाइड होती है Second view था Irrationalty इनका क्या मानना था Irrationalty वालों का मानना था कुछ ऐसे थियोरिस्ट थे जिनका मानना था Human Behavior Irrational Forces के त्रू Direct और Control होता है ऐसे Irrational Forces जैसे Unconscious Past Experiences Childhood Experiences कोई जो है Past में Traumatic Event हुआ हो तो इस तरह के कोई भी Reason Thinking या Coaching नहीं की जाती Human का Behavior Irrational Forces के थू जो है वो गाइड होता है इसमें जो है सबसे पहले रखे जाते है Freud जिनकी पूरी थियोरी ही Unconscious के Base पर थी तो Irrationalty वीवालों का यही मानना था कि Human जो है कोई भी Reason नहीं करता है कोई भी जो है कोशनिंग नहीं करता है कोई भी जो है Reasoning नहीं करता है उसका Behavior जो है वो Irrational Forces के थू जो है वो गाइड होता है Third Dimension थी Holism और Elementalism इनका View था Holism वाले Dimension का View था ये मानते थे इनकी ये Assumption थी Human Behavior को Explain करने के लिए Person को जो है वो समपून रूप से Hol में समझना जरूरी है जो है किसी भी Personality को किसी के Behavior को जो है वो Parts में नहीं समझा जा सकता उसे जो हो पूरी तरह से Hol में समझना होगा तो ये जो है वो Holism वालों का मानना था जिसमें हमने Gestalt Psychology के बारे में पढ़ा था उनका मानना था कि चीजों को Whole में हम समझते हैं Element में या Small Small Things में जो हमें पूरा Concept Clear नहीं होगा अगर हमें किसी परसन को समझना है तो उसके हर Part को समझो उसके जो है Cognitive Activity कैसी है Behavioral Activity Genetic सारे Holism को समझो तो ये जो है मानना था Holism Dimension का Second Assumption थी Elementism जो इसका Second View है इनका मानना था Human Behavior को Systematically Study किया जाना चाहिए एक Human जो है बहुत वास्ट होते है उसका Behavior पूरी को जो है वो Study करना Possible नहीं हो पाएगा अच्छे से Study भी नहीं कर पाएगे इसलिए ये अच्छा होता है कि किसी के Behavior को किसी की Personality को Break में समझे Small Small Parts में आप समझे तो ऐसा जो है मानना था Elementalism व्यूवालों का Personality उसमें Genetics का कितना रोल है और Environment का रोल कितना है तो Constitutionalism व्यूवालों का मानना था Human Personality जो है वो Physical Factors पर Depend करती है जिसमें जो Hypocrates की हमने Study पड़ी Krishmer की Study पड़ी Sheldam की Theory हमने पड़ी तो इनका क्या मानना था कि Human Behavior Human Personality जो है वो Physical Factors पर Depend करती है Physically, Genetically वो Person कैसा है? किस तरह का उसका Physical Factors है? वो जो है मोटा है, लंबा है, पतला है किस तरह कि उसके अंदर Body Flute जो हो रहे है वो Depend करेगा उस Person का Behavior कैसा होगा और उस Person की Personality कैसी होगी? ये मानना था Constitutionalism वालों का Next है Environmentalism इनका मानना था, दूसरा Assumption है इनमे, Environmentalism जिनका मानना था, Human Behavior जो है वो, Environmental Factor पर Depend करेगा जिस भी तरह का आप Environment देंगे, एक व्यक्ति को उसे तरह कि जो है उसकी Personality बन जाएगी जैसे हमने Skinner के बारे में पढ़ा उसकी Theory पढ़ी हमने जो है वो Social Learning पढ़ी ये जो है, परसन Socially Learn करता है होता है, तो ये जो है मानना था, Environmentalism वालों का की जो Environment Factor है Environmental Factor है, Social Factor है Cultural Factor है, जो भी बच्चे को सिखाया जाएगा उससे ही जो है उसकी Personality गाइड होगी, और Constitutionalism वालों का मानना था कि जो Physical Factor उसकी Body Type पर Depend करेगा कि उसकी Personality कैसी बनेगी, उसका Nature कैसा बनेगा तो ये जो है Fourth Dimension थी, Fourth Assumption थी, जो है Personality Theorist वालों की Next Dimension है Subjectivity और Objectivity क्या परसन सिर्फ Subjective Experiences से Influence होता है या Objective Experience से भी Influence होता है Subjectivity, Dimensions का मानना था जैसे इसमें देखे Karl Roser Karl Roser की Personality थियोरी में बताया गया Person जो है वो अपने Internal Experiences उसके खुद के साथ उसके खुद के क्या Experiences है उससे जो है वो Influence होकर उसकी Personality में कोई Change आएगा ऐसा जो है वो Karl Roser जो Subjectivity के जो है वो Support करते थे कि Human के जो भी Internal Experiences होते है उससे जो है उसका Behavior Guide होगा उसकी Personality जो है वो Guide होगी लेकिन दूसरे तरफ Skinner ने बताया कि ऐसा नहीं है External Factor Objective Factor जो हो Influence करते है किसी की Personality को जैसे कि कोई Reward हो गया जैसकि Money हो गया Food हो गया ये जो है वो Objective Factor है तो उसका मानना दा कि जो Objective Factor है External Factor है बहार के जो Factor से External Experiences जो Person कर रहा है वो जो है उसकी Personality को Influence करेगा Fifth Dimension थी Changeability और Unchangeability यह Assumption बताती है कि एक व्यक्ति का Behavior उसकी Personality Change हो सकती है यह Change नहीं हो सकती वो Stable होती है तो यह जो है दो Point of View थी जिसमें जो है Ericsson के ठियोरियों में हमने पढ़ा उसका मानना था कि अलग-अलग Stages होती है Personality की अलग-अलग Stages में एक व्यक्ति की Personality ग्रो होती है तो उसने यह बताया कि जो हमारी Personality एक व्यक्ति का Behavior जो हो Change होता रहता है जैसे जैसे उसकी Age बढ़ती जाएगी उसके जो है Personality में Change देखने को मिलेगा तो यह जो हो Changeability Assumptions जो हो मानी जाती है Next था Unchangeability View में Freud Freud का मानना था Personality Change नहीं होती आपके जो Childhood Experiences बन गए आपके जो Unconscious Forces जो है वो Guide करेंगे आपके Behavior को उसे Change नहीं किया जा सकता Stable होती है Personality Human Behavior को Change नहीं किया जा सकता क्योंकि उसके Personality जो है वेक्ति को जो है वो Childhood Experiences से चलती है वो Fixed होती है तो यह जो है वो Unchangeability Dimensions बताती है जैसे Subjectivity Factor में देखिए कोई Traumatic Experience है यह जो है वो Subjectivity Factor होगा यह जो है किसी वेक्ति की Personality को Influence करेगा कि उसके साथ जो है वो Traumatic Event हुआ जिसकी वज़े से जो है उसकी Personality चेंज हो गई तो यह जो है वो Subjective Experience था Karl Roser का मानना था जो भी एक Person Subjectively अलग-अलग जो है Experience करते है Internal Experience करते है वो उनकी Personality को जो है वो Change करते है Effect करते है Objectivity Factor में मानिए Money जो External Factor होता है वो जो है इनका मानना था Money जो है वो सबकी Personality को जो है वो Influence करेगा किसी एक व्यक्ति की नहीं करेगा सभी की ही वो कर देगा वो Influence तो जो है Skinner का मानना था कि Objective Factor जो है वो Influence करते है Personality को और जो है Roller का मानना था कि Objective Factor जो है वो Influence करते है Personality को Next Dimension देखिए Proactivity और Reactivity Proactivity का मतलब होता है जो personality chain जो भी behavior हम कर रहे है वो internally अगर motivate होकर हम खुद से ही वो करना चाहा रही है अगर उससे हम वो behavior करते है तो उससे जब वो proactivity कहा जाता है reactivity में क्या होता है अगर हम किसी external motivation से external chain से जब वो motivate होकर inspire होकर कोई भी personality change कर रहे है या behave कर रहे है कुछ भी तो उससे जब रियक्ट करना कहते है reactivity कहते है तो एक dimensions का मानना दा कि person जब वो internally inspire होकर कोई behavior करता है और reactivity वालों का मानना दा कि जब एक person जब वो externally inspire होकर कोई behavior करता है नेक्स्ट डैमेंशन है नौइबिलिटी और अनौइबिलिटी इसमें क्या होता है एक परसन के बिहेवियर को परसनेल्टी को क्या पूरी तरह से समझा जा सकता है ये कुछ ऐसे पार्ट्स भी होते है जिसे जो है वो समझा नहीं जा सकता कुछ साइकोलजिस्ट जिन्होंने डैटर्मिनीजम और अब्जेक्टिविटी पर ज़्यादा फोकस किया वो जो है वो नौइबिलिटी अजम्शन के फेवर में थे उनका मानना था कि हुमन बिहेवियर को पूरी तरह से समझा जा सकता है उसके बारे में जाना जा सकता है वो पूरी तरह से जह वो समझा जाता था लेकिन अनौइबिलिटी डैमेंशन वालों का मानना था अजम्शन वालों का मानना था कि जो है एक इंडिविज्यल का बिहेवियर उसकी परसनेल्टी जह वो बहुत ही वास्ट होती है उसमें जह वो डेली चेंजिस होते रहते हैं तो कुछ भी जो है हम पूरी तरह से हम सिफ कुछ पार्ट ही जो है एक बिहेवियर का हुमन बिहेवियर का उसकी परसनेल्टी का समझ सकते हैं हम पूरी तरह से जो है वो किसी भी परसन की बिहेवियर को नहीं समझ सकते ऐसा जह वो अनौइबिलिटी वाले अजम्शन का मानना ये था basic assumption personality की human behavior की जब भी कोई theorist जो है वो theory बनाता है तो कुछ assumptions जो हो ले कर चलता है अपनी theory बनाते समय, तो ये वही assumptions थी, किसी का मानना था कि personality free will होती है, किसी का मानना था deterministic होती है, किसी का मानना था कि हम personality को पूरी तरह समझ सकते हैं किसी का assumption था कि हम personality को बिलकुल नहीं समझ सकते हैं उसके कुछ ही part को समझ सकते हैं पूरी तरह नहीं समझ सकते तो किसी का assumption जो है ये था कि personality जो है वो subjectively guide होती है किसी का मानना था कि personality objectively guide होती है तो इस सारी assumptions जो हैं हमने इस वीडियो में पढ़ी कि जो है वो अलग-अलग theorist क्या समझ कर क्या उनका मानना था कि किस तरह से जो वो personality human behavior जो वो guide होता है तो जुड़े रहे हमारे channel back to basics से Thank you for watching this video Thank you